खुल के चलाओ तो बारिस में नाके आई है ये देखो इसकी क्या कंडिशन है वहां से खोल लो वहां से खुल सांकल खोल लो और ये रहने दो अब तुरुश आगे चलाओ देखे बस वही तो देखना है कि कितनी टाइट है आपके बताने से तो टाइट लग रही है हां करो खुर खुर कल तक बिल्कुल ठीक थी ना कल सुबह तक बार आई जड़ता है वहां देखो दोस्तों इसके साथ यह बता रहे हैं क्या हुआ एक बार बताओ कल सुबह एकदम ठीक थी आप रोज बाहर निकालते हो गया हां तो रोज की तरह बाहर निकाली लेकिन शाम को यह आई नहीं थी पिर यह कम आई अपने आप आगई अजब पूरी राट ढूंडा वगर विली नहीं है लेकिन यह दोड़ती हुई आई उसका क्या मतलब हुआ यह दोड़ती हुए और फुल एक्टिविटी थी इसमें अच्छा फिर कुछ चारा भी लिया इसमें आते ही यह चारा वगरा थोड़ा सा खाया और एकदम से टाइट हो गया अच्छा चला गए अभी तो शरीर तो पूरा एकदम ठंडा हो रखाया देखो कहीं से भी देख लो अच्छा जो आपने रखा था उसमें क्या-क्या था खड़ी थी और क्या बता रहे हैं खल मेथी और बाजरा था और जूई इसने आदा खाया खाते ही रुग गई है और एकदम से टाइट हो गई और तब से यही इस्तिती चल रही है कंपनम बंद नहीं कर रही है ना सूब बंद एक यही इसे जुगाली कर रही है यह गिलरी बन तो गिले हैं अरे एक बार बांदो यह टेंपरिशन कितना है कि यह स्थी ब्यायी होई कपकी है यह बारत है बारत है एक साल ओगे और वापिस ग्या बिन साथ महीने की ग्याविन है यह आ पहले मुरा डालो उसके बात कवर करो से असिदा इसमें से निकाल करके मुलाव कि भाकि यहां बागते बाते घर आने के बाद कुछ क्भाया है अशी बात नहीं तो रात को आपको क्या लग रहा है बारिस में भीगी है या कहीं कोई तालाव में गई है यानि बिल्कुल पता नहीं है वह ये रात को कहा थी लेकिन ये कह रहा है कि कल परसो ये थोड़ी सी मिट्टी में सनी हुई थी और आज ये जब आई है ना तो बिल्कुल एकदम से क्लीन है रेखिए इसका मतलब ये बारिस में बीगी है ऐसा लग रहा है कल ये पूरी एकदम से मिट्टी में थी और आज देखो ये शनान की वही लग रही है इसका मतलब बारिस में बीगने का इसका पूरा डाउट है हाँ उपर लेकर के नीचे वापिस दो फटापड़ दे दो हाँ वापिस उसको बगड़नो बास टेम रसलो कितना है हाँ इसको किस करके बागी आज सुबह दूद दूद तो आप निकालते थोड़ी हो आज सुबह क्या दोनों सुमें दूद दे रही है तो आज सुबह कितना निकला रोज जितना या कम हो गया अच्छा शाम को निकला नहीं था ठीक है ठीक है यानि आने के बाद एकदम नॉर्मल भी हैविए था इसका लेकिन बाद में जो ही दाना मिसन खाया जितने में रुक गई बस कितना है रहा है और आखों की नॉर्मल इस्तिती है सुबह से जुगाली कर नहीं रही है और रात को क्या हुआ था ये एक्च्छल इनको पता है नहीं देखो इसकिन की ये दसा है रुमिनल मूमेंट देखो हाँ दबा करके 40 सेकिन तक कंटिन्यू दबा कर रखो आपस अबस शरीर पूरा थंडा है अभी जैसे धूप में कड़ी है उसके बावजूद एक तुम्स थंडा है पूरा सरी नहीं इतना थंडा है इस खोबर नहीं किया क्या सुबेस है तो जोबर मिनिगा और पैसाथ भी नहीं गिया नहीं में आखना दोर्ड़ा यह जोटीया गुडार ड़क से नहीं यह कर्डिसन हो रखी है भाई पूरी क्या आया गया नहीं आ रहा है रूमिनल मुमेंट भी नहीं है पूरा सरीर इस तरीके से अकड़ा हुआ है तो आप भी बताईए देखे क्या किया जा सकता है इसका एक बार हिला करके भी देख लो नहीं बोल रहा है हाँ पैसा आप तो करने लगी पैसा वाली प्रॉब्लम नहीं है लेकिन मुझे लगता है यह डियाइडरेट हुई है वहाँ पर क्या पानी बगरा हो सकता है पीने के लिए नहीं मिला हो या पिया नहीं हो तो देखो देखे क्या किया जा सकता है ऐसी कंडिशन में रहाँ प्रॉब्लम नहीं हो अचारी नहीं कि अन्सक्राइडरे प्रॉद्ट नहीं हो तो क्या अगर राचर राचरैंग़ प्रॉब्लम नहीं है आप प्रॉब्लम